नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम JavaScript में कौन-कौन से data Types यूज होते हैं उसके बारे में जानेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले जो डाटा टाइप यूज होता है वो है नल नाम का। तो इस डाटा टाइप को कैसे यूज करते हैं वो हम पहले देखेंगे। तो दोस्तों, इसके लिए हम एक वेरिएबल लेंगे dt नाम का और उसमें नल नाम की वैल्यू को असाइन करेंगे। उसके बाद dt को कंसोल में प्रिंट करेंगे। फाइल को सेव करके रन करेंगे। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पे नल नाम की वैल्यू प्रिंट हो गई है। तो दोस्तों, JavaScript में यह डाटा टाइप बहुत ही रेयरली यूज होता है। तो दोस्तों, JavaScript में नेक्स्ट डाटा टाइप है अनडिफाइंड। तो इस डाटा टाइप को कैसे यूज करते हैं वो अब हम देखेंगे। तो दोस्तों, इसके लिए हम और एक वेरिएबल लेंगे dt2 नाम का और उसको वैल्यू असाइन करेंगे अनडिफाइंड। तो दोस्तों, JavaScript में एक टाइप ऑफ नाम का कीवर्ड होता है जिसका यूज करके हम वेरिएबल के डाटा टाइप के बारे में पता लगा सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे हम टाइप ऑफ नाम के कीवर्ड का यूज करेंगे। इसके बाद फाइल को सेव करके रन करेंगे। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं इस वेरिएबल का टाइप अनडिफाइंड प्रिंट हुआ है। तो दोस्तों, JavaScript में यूज होने वाला तीसरा डाटा टाइप है बुलियन। तो दोस्तों, अब हम बुलियन डाटा टाइप को JavaScript में कैसे यूज करते हैं वो देखेंगे। तो दोस्तों, इसके लिए हम और एक वेरिएबल लेंगे dt3 नाम का और उसको एक बुलियन वैल्यू असाइन करेंगे। तो दोस्तों, JavaScript में ट्रू और फॉल्स ये सिर्फ दो ही बुलियन वैल्यूज होती है जिनका यूज करके हम JavaScript में कंडीशनल टाइप की प्रोग्रामिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों, अब हम टाइप ऑफ कीवर्ड का यूज करके इस वेरिएबल के टाइप को भी कंसोल में प्रिंट करेंगे। इसके बाद प्रोग्राम को सेव करके रन करेंगे। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं हमारा तीसरा वेरिएबल बुलियन टाइप का है। तो दोस्तों, JavaScript में यूज होने वाला चौथा डाटा टाइप है नंबर नाम का। तो दोस्तों, अब हम इस डाटा टाइप को कैसे यूज करते हैं उसके बारे में जानेंगे। तो दोस्तों, इसके लिए हम और एक वेरिएबल लेंगे dt4 नाम का और उसको एक इंटीजर वैल्यू असाइन करेंगे। तो दोस्तों, किसी भी वेरिएबल को नंबर नाम का डाटा टाइप बनाने के लिए हमें उसमें इंटीजर वैल्यू पास करनी पड़ती है या फिर एक रियल नंबर हमको पास करना पड़ता है। तो सबसे पहले हम एक इंटीजर वैल्यू पास करके देखेंगे। तो दोस्तों, फिर से हम टाइप ऑफ कीवर्ड का यूज करेंगे।
तो दोस्तों अब फाइल को सेव करके इसको रन करेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे चौथे वेरिएबल का टाइप नंबर नाम का है। तो दोस्तों इस वेरिएबल को हम अगर इंटीजर के जगह कोई डेसिमल वैल्यू भी पास करेंगे तो उसका टाइप भी नंबर ही होगा। तो पहले मैं कंसोल को क्लियर करता हूँ। अब हम और एक बार डी टी फोर के टाइप को चेक करेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं फिर से डी टी फोर का टाइप नंबर दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों JavaScript में पांचवा जो डाटा टाइप है वो है बिग इंट नाम का। तो दोस्तों अब हम बिग इंट को कैसे यूज करते हैं उसके बारे में जानेंगे। तो दोस्तों इसके लिए हम और एक वेरिएबल लेंगे डी टी फाइव नाम का। इसके बाद हम इसमें एक बिग इंट टाइप की वैल्यू सेव करेंगे। फिर से टाइप ऑफ कीवर्ड का यूज़ करके इसका टाइप चेक करेंगे। इसके बाद प्रोग्राम को सेव करके रन करेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे पांचवें वेरिएबल का टाइप बिग इंट प्रिंट हुआ है। तो दोस्तों उसके बाद JavaScript में यूज होने वाला नेक्स्ट टाइप है स्ट्रिंग। तो दोस्तों अब हम इस टाइप को कैसे यूज करते हैं उसके बारे में जानेंगे। तो दोस्तों इसको टेस्ट करने के लिए हम और एक वेरिएबल लेंगे डी टी सिक्स नाम का। उसके बाद हम डबल इन्वर्टेड कॉमा का यूज़ करेंगे और उसके अंदर एक स्ट्रिंग लिखेंगे और टाइप ऑफ ऑपरेटर का यूज़ करके इस वेरिएबल के टाइप को प्रिंट करेंगे। इसके बाद फाइल को सेव करके प्रोग्राम को रन करेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे सिक्स वेरिएबल का टाइप स्ट्रिंग प्रिंट हुआ है। तो दोस्तों उसके बाद JavaScript में यूज होने वाला नेक्स्ट टाइप है सिंबल। तो दोस्तों अब हम इस टाइप को कैसे डिक्लेयर करते हैं वो देखेंगे। तो दोस्तों इसके लिए हम और एक वेरिएबल लेंगे डी टी सेवन नाम का। उसके बाद हम लिखेंगे सिंबल और इसके अंदर हम एक वैल्यू पास करेंगे। इसके बाद इसका टाइप भी हम कंसोल में प्रिंट करेंगे। इसके बाद प्रोग्राम को सेव करके रन करेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे सातवें वेरिएबल का टाइप सिंबल प्रिंट हुआ है। तो दोस्तों JavaScript में यूज होने वाला नेक्स्ट टाइप है अरे। तो दोस्तों अब हम अरे को कैसे डिफाइन करते हैं वो देखेंगे। इसके लिए हम और एक वेरिएबल लेंगे डी टी एट नाम का। उसके बाद स्क्वायर ब्रैकेट्स में एक वैल्यू पास करेंगे। तो दोस्तों इस तरीके से हम JavaScript में एक अरे को लिखते हैं। तो दोस्तों इसका हम अब टाइप चेक करेंगे, पर इसका टाइप हमें अरे नहीं दिखाई देगा, इसका टाइप हमें ऑब्जेक्ट दिखाई देगा।
सेव करके रन करेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं JavaScript में अरे का टाइप ऑब्जेक्ट दिखाई देता है। ऐसे ही दोस्तों JavaScript में जिस वेरिएबल के अंदर नल वैल्यू होती है उसका टाइप भी हमें ऑब्जेक्ट ही दिखाई देता है। तो दोस्तों इसको भी एक बार टेस्ट करके देखते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे डायरेक्टली dt के वैल्यू को प्रिंट किया था। अब हम dt के टाइप को प्रिंट करेंगे। इसके बाद हम प्रोग्राम को सेव करके रन करेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं जिस वेरिएबल में नल नाम की वैल्यू स्टोर होती है उसका टाइप भी हमें ऑब्जेक्ट ही दिखाई देता है। उसके बाद दोस्तों JavaScript में यूज होने वाला आखिरी टाइप है ऑब्जेक्ट। तो दोस्तों अब हम JavaScript में ऑब्जेक्ट टाइप को कैसे यूज करते हैं वो देखेंगे। इसके लिए हम और एक वेरिएबल लेंगे dt9। उसके बाद हम कर्ली ब्रैकेट्स का यूज़ करेंगे और इसके अंदर हम एक f नाम की प्रॉपर्टी लेंगे और उसको हम एक वैल्यू असाइन करेंगे। तो दोस्तों JavaScript में हम इस तरीके से एक ऑब्जेक्ट को लिखते हैं। अब दोस्तों हम इसका भी टाइप कंसोल में प्रिंट करेंगे। उसके बाद फाइल को सेव करके रन करेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमने आखिर में जो वेरिएबल यूज़ किया था उसका टाइप भी ऑब्जेक्ट ही प्रिंट हुआ है। तो दोस्तों इस तरीके से हम JavaScript में अलग अलग data Types को यूज़ करते हैं। तो दोस्तों अगर आपको इन सारे data Types के बारे में डिटेल में जानना है तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और मुझे सपोर्ट करने के लिए इस चैनल को आपके फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। धन्यवाद friends.